चलिए, तो अब हम बात करेंगे 12th number पे रामकृष्ण परमहंस के बारे में, ठीक है। तो रामकृष्ण परमहंस, फिर उनके जो सबसे योग्य जो उनके गुरु होते हैं जिनका नाम है स्वामी विवेकानंद, और जो संगठन या जो ऑर्गेनाइजेशन इनके द्वारा इस्टेब्लिश किए गए थे जैसे रामकृष्ण मूवमेंट, ठीक है, फिर रामकृष्ण मिशन, और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, किस तरह से इन्होंने धार्मिक सुधार किए, किस तरह से इन्होंने उपदेश दिए, ठीक है, क्योंकि एक संत के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। स्वामी विवेकानंद की अगर बात करें तो वो भी एक संत के रूप में और एक इंटेलेक्चुअल या विद्वान के रूप में जाने जाते हैं। वहीं अगर हम रामकृष्ण परमहंस की बात करें तो वो एक संत ही थे, ठीक है ना, तो उन्हें तो हम संत के रूप में ही समझेंगे। लेकिन उन्होंने अपने जो उपदेश दिए, अपने जो इंटेलेक्चुअल इनकी एबिलिटी जो उन्होंने शो की, इससे ये पता चलता है <clears throat> कि संत तो वो थे ही, लेकिन उन्होंने धार्मिक रूप से जो अंधविश्वास थे जनता में, भारतीय जनता में, हिंदू जनता में, ठीक है ना, <clears throat> उनमें एक प्रकार से सुधार लाने की कोशिश की है या उन्हें दूर करने की कोशिश की, ठीक है। तो ओवरऑल ये जो टॉपिक होगा जिसमें हम रामकृष्ण परमहंस के बारे में बात करेंगे, उनके शिष्य स्वामी विवेकानंद के बारे में बात करेंगे, और इनके द्वारा जो ऑर्गेनाइजेशन बने थे it means Ramakrishna movement, ठीक है, रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन, ठीक है, इन तीनों या चारों पांचों चीज़ों के ऊपर डिस्कशन किया जाएगा। और इनके जो खास तौर से जो इनके विचार हैं, थॉट्स हैं, ठीक है ना, जो इन्होंने बातें बताई है उनके ऊपर थोड़ा सा हम ध्यान देंगे, इनकी आइडियोलॉजी के ऊपर फोकस करेंगे। तो रामकृष्ण परमहंस, देखिए परमहंस के बारे में अगर देखा जाए तो वो एक संत चरित्र व्यक्ति थे, वो एक संत थे, सेंट थे, ठीक है ना। तो हिंदू संत के रूप में उन्हें जाना जाता था। वो एक संत चरित्र व्यक्ति थे जो त्याग, ध्यान, भक्ति की पारंपरिक विधियों से धार्मिक मुक्ति पाने में विश्वास रखते थे, ठीक है। तो अगर हम बात करें साल्वेशन की या अगर हम बात करें मुक्ति की, तो मुक्ति या साल्वेशन किस तरह से प्राप्त होगा? तो मुक्ति या साल्वेशन प्राप्त करने की जो ट्रेडिशनल मेथड्स है, जो पारंपरिक विधि है, वो क्या है? वो है त्याग, ध्यान और भक्ति, ठीक है ना। तो रियूनिकेशन, इसके अलावा अगर हम बात करें तो मेडिटेशन एंड भक्ति, इन मेथड्स या इन पद्धति, ये कुछ पारंपरिक पद्धतियाँ होती है, ठीक है ना, यानी पुराने समय से चले आ रही ट्रेडिशनल मेथड्स हैं जिनको हम बोलेंगे रियूनिकेशन यानी त्याग करना, ठीक है। इसके अलावा मेडिटेशन करना यानी ध्यान करना, और भक्ति करना यानी ईश्वर की भक्ति करना, आराधना करना। These are the traditional methods by which anyone can get salvation, ठीक है ना, तो जिसके द्वारा साल्वेशन प्राप्त हो सकता है। और यही ज्ञान, यही विचार किसने बताए हैं? रामकृष्ण परमहंस ने, ठीक है। धार्मिक सत्य की खोज तथा स्वयं में ईश्वर की स्वयं में ईश्वर के अनुभव करने के उद्देश्य से वे मुस्लिम तथा ईसाई दरवेशों के साथ भी रहे थे, ठीक है। तो ये एक चीज़ आप लोग ये समझें कि इनका ये विश्वास था कि मनुष्य के अंदर ही क्या है, ईश्वर है, ठीक है। मनुष्य के अंदर ही क्या है, ईश्वर है। ऑब्वियसली क्योंकि ईश्वर के द्वारा ही मनुष्य का क्रिएशन किया गया है, ईश्वर ने ही मनुष्य को बनाया है। आफ्टर ऑल ईश्वर के अंश मनुष्य में है, ठीक है। मनुष्य, उन्होंने अपने अंदर ईश्वर को अनुभव किया। It means उनका कहना था कि ईश्वर आपके अंदर ही है, ठीक है, ईश्वर मनुष्य के अंदर ही है। उन्होंने ईश्वर को अनुभव किया है अपने अंदर, इसीलिए उन्होंने जो मुस्लिम संत थे, जो ईसाई संत थे, उनके साथ भी वो रहे हैं, ठीक है। <clears throat> तो इसीलिए हमने यहाँ पे लिखा है कि ईसाई दरवेशों और मुस्लिम दरवेशों, और दरवेश का मतलब होता है साधु संत, ठीक है ना। तो फ़कीरों को, संतों को क्या कहा जाता है, दरवेश कहा जाता है, ठीक है। चलिए <clears throat> इसके बाद देखिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इन्होंने बार बार इस बात पर जोर दिया है कि ईश्वर तक पहुंचने तथा मुक्ति पाने के कई मार्ग हैं। ईश्वर तक पहुंचने तथा मुक्ति पाने के कई मार्ग हैं, और यह कि मनुष्य की सेवा ईश्वर की सेवा है, ठीक है। अगर आप मनुष्य की सेवा करते हैं तो वो ईश्वर की ही सेवा, क्योंकि अभी बोला ना कि ईश्वर का जो रूप है वो मनुष्य ही है, मनुष्य के अंदर ही ईश्वर है। तो यदि कोई व्यक्ति मनुष्य की सेवा करता है तो वो ईश्वर की ही <clears throat> सेवा मानी जाएगी, क्योंकि मनुष्य ईश्वर का ही मूर्तिमान रूप है, ठीक है ना। Human is a form of Ishwar तो या गॉड, तो मनुष्य ईश्वर का ही क्या है, एक रूप है। तो यदि हम मनुष्य की सेवा करते हैं तो वो एक प्रकार से किसकी सेवा कहलाती है, तो वो ईश्वर की ही सेवा कहलाती है, ठीक है। देखिए इनकी मृत्यु होने के बाद अगर देखा जाए तो इनके जो धार्मिक उपदेश थे, इनके जो मिशंस थे, इनके जो मूवमेंट थे, इनको आगे कंटिन्यू या निरंतर बनाए रखा इनके योग्य शिष्य ने, जिनका नाम क्या है, स्वामी विवेकानंद। तो इनके धार्मिक संदेशों को उनके महान शिष्य स्वामी विवेकानंद के द्वारा प्रसारित किया गया था। उनके समकालीन भारतीय तथा उनको समकालीन भारतीय समाज की आवश्यकताओं के अनुसार ढालने का प्रयास किया था, ठीक है। तो जो भी विचार थे, उनकी जो भी आइडियोलॉजी थी, उनको प्रसारित किया स्वामी विवेकानंद ने। और मॉडर्न जो उस समय का आधुनिक जो भारतीय समाज था, ठीक है, आज का जो समाज है, उसके अकॉर्डिंगली इन्होंने उन रूल्स को, उन वैल्यूज़ को, उन आइडियोलॉजीज़ को क्या किया है, प्रसारित किया है, ठीक है। जो आधुनिक समाज की मांग है, जो मॉडर्न सोसाइटी की डिमांड है, उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे क्या किए गए थे, कार्य किए गए थे, ठीक है। तो आप लोग समझें कि रामकृष्ण परमहंस जो एक क्या कह सकते हैं हम, एक इन्हें प्रीस्ट के रूप में, संत के रूप में समझते हैं। और 1834 से इनका जो समय है वो 1886 1886 तक रहता है, 1886 तक। 1886 में इनकी मृत्यु होती है, इनकी डेथ होती है 1886 में, ठीक है। He was a poor priest, he was a poor priest.
ये एक क्या थे, संत थे, ये एक निर्धन या एक गरीब संत के रूप में जाने जाते थे, ठीक है। लेकिन ये संत कहाँ पर थे? He was a saint of the Kali temple. ये कहाँ के संत थे? तो एक काली टेम्पल हुआ करता था, ठीक है ना। कहाँ के संत थे? He was a saint of Kali temple in Dakshineswar Calcutta. तो कलकत्ता के दक्षिणेश्वर में जो काली टेम्पल है वहां के संत थे। वहां के संत कौन थे? रामकृष्ण परमहंस, ठीक है। इनके अगर हम <clears throat> बचपन के नाम, अच्छा मैंने क्या लिख दिया है, काली टेम्पल, और आप लोगों को जगह ध्यान रखना है, यानी ये जो धर्म सुधारक जो हैं, दोनों धर्म सुधारक, चाहे स्वामी विवेकानंद हो चाहे रामकृष्ण परमहंस हो, these are related to again West Bengal, क्योंकि कलकत्ता कहाँ पर आता है? वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो पश्चिम बंगाल या कलकत्ता प्रेसिडेंसी जो थी, ठीक है, वहां से बिलोंग करते हैं आपके स्वामी विवेकानंद और साथ ही रामकृष्ण परमहंस, ठीक है। तो क्या बोला गया है कि he was a poor priest of the Kali temple of Dakshineswar Calcutta, ठीक है। अगर हम इनके बचपन के नाम की बात करें, इनके ओरिजिनल या इनके चाइल्डहुड नेम की बात करें, तो वो है Gadadhar Chattopadhyay. Gadadhar Chattopadhyay was his childhood name. इनके बचपन का नाम ही क्या हुआ करता था? गधोधर, ठीक है, गधोधर चट्टोपाध्याय। तो Gadadhar Chattopadhyay is his childhood name, ठीक है। Next point, he did not write books. इन्होंने कोई बुक्स नहीं लिखी, ये कोई ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, ठीक है। तो इन्होंने कोई बुक्स वगैरह नहीं लिखी, लेकिन इनके द्वारा जो उपदेश दिए गए, जो इन्होंने कन्वर्जेशन किए हैं, जो इन्होंने अपने विचार या उपदेश दिए हैं, उन्हीं को जो पब्लिक को दिए, उन्हीं को क्या किया गया है, संभाले रखा है, उन्हीं को क्या किया गया है, कंपाइल किया गया, ठीक है। और उन्हीं शिक्षाओं को आगे तक लोगों तक बनाए रखा। तो ये चीज़ ध्यान रखिए, he did not write books but his conversation with people formed the basis of what were considered his teachings. तो जो कन्वर्जेशंस इन्होंने जनता को दिए, जो उपदेश इन्होंने जनता को दिए हैं, जो बातें इन्होंने जनता को बताई है, उन्हें ही इनकी शिक्षाएं, उन्हें ही इनके उपदेश के रूप में, उन्हें ही इनकी टीचिंग्स के रूप में क्या किया गया है, कंसिडर किया गया है, ठीक है। अब इनके अगर हम थॉट्स की बात करें तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, इनके विचार में आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। As many faith so many path, यानी जितने आपकी आस्था होगी, जितने आपके फेथ होंगे, जितने आप विश्वास रखेंगे अलग अलग देवी देवताओं में, उतने ही आपके क्या होंगे, रास्ते होंगे, ठीक है। तो ये एक बात, ये एक इनके विचार हैं, इनके थॉट हैं कि as many faith so many path, जितने फेथ होंगे, जितनी आस्था होंगी, उतने ही आपके सामने क्या होंगे, रास्ते होंगे, ठीक है। Service of man is the service of God, ये सबसे खास बात है जो आपसे पूछ लिया जाएगा। Service of man is service of God. मनुष्य की सेवा ही ईश्वर की सेवा के समान है, क्योंकि मनुष्य ही ईश्वर का एक क्या है, रूप है, और ईश्वर ने ही मनुष्य को क्रिएट किया है। Hence the service of man is the service of God. ये अवधारणा, ये कंसेप्ट, ये आइडिया बताया है स्वामी रामकृष्ण परमहंस के द्वारा, ठीक है। और जो एक खास थॉट या एक खास विचार इन्होंने दिया है वो ये है कि जो मुक्ति पाने का सबसे ट्रेडिशनल रूट है, जो सबसे पारंपरिक रास्ता है, वो क्या है, तो वो है त्याग, ध्यान और भक्ति का रास्ता, ठीक है। तो इन्होंने अपने उपदेश में सबसे खास बात ये बताई है कि Paramartha sought salvation through traditional ways of reunification, meditation and bhakti. It means इसका मतलब ये होता है यहाँ पर कि मुक्ति पाने का सबसे पारंपरिक रास्ता है त्याग, ध्यान और भक्ति, ठीक है। It is the traditional route to get salvation, ठीक है। He recognized the fundamental oneness of all religions and emphasized that Krishna, Hari, Ram, Christ, Allah are different names for the same God. तो ये एक और विचार आप लोग ध्यान में रखें कि इन्होंने क्या फोकस किया है। He recognize the fundamental oneness, यानी इन्होंने ये बात पर जोर दिया है, ये प्राथमिक बात, ये मौलिक बात बताई है कि ईश्वर के जो रूप हैं वो अलग अलग हैं, लेकिन सभी धर्मों के जो ईश्वर हैं वो क्या हैं, एक ही हैं। यानी कि फंडामेंटल वननेस, मौलिक जो है वो एक ही है। It means कि अलग अलग धर्मों के आप लोग नाम अलग अलग लेते हैं, लोग अलग अलग लेते हैं, ईश्वर अलग अलग लेते हैं, लेकिन वो सब क्या है, एक ही हैं, एक ही भगवान है, एक ही भगवान के रूप है, ठीक है। तो ये चीज़ उन्होंने बोली है, कृष्णा, हरि, राम, क्राइस्ट, अल्लाह, ये सब क्या है, डिफरेंट नेम्स हैं, but these all are one God. ये सब एक ही देवता हैं, बस इनके नाम क्या हैं आपको अलग मिल जाएंगे। हिंदू धर्म में आपको विष्णु, हरि, राम मिल जाएंगे, मुस्लिम धर्म में आपको अल्लाह मिल जाएंगे, क्राइस्ट या क्रिश्चियन धर्म में आपको ईसाई या जीसस क्राइस्ट मिल जाएंगे। इस तरह से इनके क्या हैं, विचार हैं, ठीक है। तो इन्होंने अपने उपदेशों में ये बातें बताई है कि डिफरेंट नेम्स हैं बट सबके सब एक ही देवता या एक ही ईश्वर के रूप में, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया है रामकृष्ण परमहंस के बारे में। देखिए इतने क्वेश्चंस हैं जो आ सकते हैं, ठीक है। सिंपली आपसे जो क्वेश्चन पूछेंगे वो ये पूछेंगे कि रामकृष्ण परमहंस किस मंदिर के संत थे। सिंपल क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, तो आप लोगों को ध्यान रखना है काली माता टेम्पल कहाँ पर है, दक्षिणेश्वर केलकटा।
तो कलकत्ता के दक्षिणेश्वर में जो काली माता टेम्पल है, उसी के क्या थे, ये संत थे, ठीक है। और इन्होंने अपने अंदर ईश्वर के अनुभव किए हैं, ठीक है। इन्होंने अपने अंदर गॉड या ईश्वर को फील किया है, ठीक है। इसीलिए इन्होंने अपने उपदेशों में कहा है कि ईश्वर मनुष्य के अंदर ही है, ठीक है। और इसीलिए मनुष्य की सेवा ही किसकी सेवा है, ईश्वर की सेवा है। और त्याग, ध्यान और भक्ति के पारंपरिक रास्ते से हम साल्वेशन या मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं, ठीक है। तो these are the principles, these are the ideas of Ramakrishna Paramhans, ठीक है। अब इन्होंने जो मूवमेंट शुरू किया था उस मूवमेंट के बारे में हम डिस्कशन करते हैं, ठीक है। इन्होंने एक मूवमेंट शुरू किया था अपने नाम पर जिसे हम बोलते हैं रामकृष्ण मूवमेंट, ठीक है। So now we will discuss about the Ramakrishna movement that was started by the Ramakrishna Paramhans, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पे फोकस किया जाएगा रामकृष्ण मूवमेंट के ऊपर। रामकृष्ण मूवमेंट की अगर बात की जाए तो इसे शुरू किया था किसने, स्वामी रामकृष्ण परमहंस के द्वारा, ठीक है। तो देखिए, Ramakrishna movement it began with two objectives. इस मूवमेंट के दो ऑब्जेक्टिव थे, इसे दो ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए शुरू किया गया था, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि this movement has two objectives, ठीक है। दो ऑब्जेक्टिव्स थे, दो उद्देश्य थे रामकृष्ण मूवमेंट के। अब किसने शुरू किया था, तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस ने। देखिए पहला ऑब्जेक्ट क्या है, तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट जो इस मूवमेंट का आता है वो ये आता है कि to bring into existence a band of monks dedicated to a life of reunification and practical spirituality from among whom teachers and workers should be sent out to spread the universal message of Vedanta, ठीक है। तो ये तो मैंने आप लोगों को पढ़ के बता दिया इंग्लिश में पूरा। अब इसे हम हिंदी में समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसका क्या मीनिंग होता है या ये क्या बात बोली गई है। देखिए, to bring into existence a band of monks, it means त्याग और व्यावहारिक आध्यात्मिकता के जीवन के लिए समर्पित भिक्षुओं के एक समूह को अस्तित्व में लाने की आवश्यकता है, ठीक है। अब देखिए, भिक्षुओं की अगर बात की जाए, संतों की अगर बात की जाए, तो उनका जीवन जो है वो किसके लिए समर्पित होता है, त्याग और व्यावहारिक आध्यात्मिकता के जीवन के लिए समर्पित भिक्षुओं के एक समूह को व्यवहार में या अस्तित्व में लाने की बात बोली गई है, जिनमें से शिक्षकों और श्रमिकों को, ठीक है ना। अब ये जो भिक्षु हैं उनमें से जो शिक्षक थे, उनमें से जो श्रमिक थे, उनको वेदांत के सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल मैसेज को फैलाने के लिए बाहर भेजा जाना चाहिए, यानी स्प्रेड करने के लिए उन्हें दूर दूर तक भेजा जाना चाहिए। तो जो फर्स्ट ऑब्जेक्ट आता है रामकृष्ण मूवमेंट का वो ये आता है कि वेदांत के संदेश को वेदांत के मैसेज को स्प्रेड करना है, ठीक है, वेदांत के मैसेज को फैलाना है और उसके लिए कुछ साधु संतों का एक समूह क्रिएट करना, ठीक है। To bring into existence a band of monks dedicated to a life of reunification and practical spirituality from among whom teachers and workers should be sent out to spread the universal message of Vedanta, ठीक है। तो सिंपल सी बात ये लिख लें कि spread the message of Vedanta, Vedanta के मैसेज को स्प्रेड करने के लिए एक भिक्षुओं के समूह को क्रिएट करने की बात की गई है। फर्स्ट जो ऑब्जेक्टिव है, पहला जो उद्देश्य है वो ये निकल कर आता है रामकृष्ण मूवमेंट का, ठीक है, समझ गए होंगे सभी लोग। सेकंड ऑब्जेक्ट क्या था, दूसरा उद्देश्य क्या था इस मूवमेंट का, तो जो सेकंड ऑब्जेक्ट है वो ये है कि disciples to carry on preaching, philanthropic and charitable works, looking upon all the men's, women's and children's irrespective to caste, colour and creed, ठीक है। तो अब इसे भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं कि इस बात का मीनिंग क्या हो रहा है। इस बात का मीनिंग ये हो रहा है कि इनके जो शिष्य हैं, इनके जो डेसिपल्स हैं, उन्हें क्या करना है, उन्हें अपने उपदेश, अपने फिलेंथ्रोपिक जो इनके फंक्शंस यानी जो परोपकारी जो कार्य हैं, ठीक है, और जो धार्मिक कार्य हैं, उनको करने के लिए सभी पुरुषों को, सभी महिलाओं को और सभी बच्चों के लिए ये सारे कार्य करना है, बिना किसी जातिगत भेदभाव के, बिना किसी रिलीजियस या धार्मिक भेदभाव के, बिना किसी रंग के या बिना किसी भी प्रकार के भेदभाव के, किसी नस्ल, जाति, रंग, ठीक है ना, कलर, क्रीड एक्सेट्रा, किसी भी चीज़ का भेदभाव किए बिना ही सभी पुरुषों को, सभी महिलाओं को, ठीक है ना, सभी बच्चों को क्या करना है, उपदेश देना है, उनके लिए परोपकारी कार्य करना है, उनके लिए धार्मिक कार्य करना है, ठीक है। तो ये जो दूसरा ऑब्जेक्ट है वो ये है कि जो डेसिपल्स हैं, जो शिष्य हैं, उन्हें क्या करना है, उन्हें मैसेज देना है, उन्हें प्रीचिंग करना है, उन्हें परोपकारी कार्य करना है, उन्हें चैरिटेबल वर्क्स करना है, ठीक है। लेकिन किसके लिए? महिलाओं के लिए, पुरुषों के लिए और बच्चों के लिए, बिना उनमें किसी प्रकार का जातिगत भेदभाव किए, बिना उनमें किसी रंग के, किसी नस्ल के भेदभाव किए बिना उनके लिए चैरिटेबल फंक्शंस या उनके लिए चैरिटेबल वर्क्स करने की बात यहाँ पर बोली गई, ठीक है। तो I hope कि all the two objectives of Ramakrishna movement was clear to all of you, ठीक है। तो अब आप लोगों को ये ऑब्जेक्ट क्लियर हो गए होंगे कम से कम कि जो पहला ऑब्जेक्ट था वो ये था कि Spread the message of Vedanta. यहाँ पे सिंपली हमने ये समझा कि वेदांत के मैसेज को क्या करना है, स्प्रेड करना है। इसके लिए साधु संतों का एक समूह बनाने की आवश्यकता थी, ठीक है ना। दूसरा जो था वो ये था कि इन्होंने अपने जो उपदेश, इन्होंने अपने जो डेसिपल्स थे, इनके जो शिष्य थे, उनसे ये बात बोली गई थी कि आपको क्या करना है, आपको परोपकारी कार्य करना है, आपको टीचिंग्स करना है, आपको प्रीचिंग करना है, ठीक है, चैरिटेबल वर्क्स करना है सभी महिलाओं, पुरुषों और बच्चों के लिए, बिना उनमें किसी प्रकार के भेदभाव को देखे बिना, ठीक है। तो ये सेकंड ऑब्जेक्ट हो जाता है। अब हम बात करते हैं रामकृष्ण मूवमेंट के बाद रामकृष्ण मठ की, ठीक है। रामकृष्ण मूवमेंट के बाद जो टॉपिक यहाँ पे निकल के आता है वो आता है रामकृष्ण मठ। रामकृष्ण मठ, ठीक है। देखिए मठ आप लोग ध्यान रखें, मठ एक प्रकार के रिलीजियस सेंटर से मीनिंग होगा, एक प्रकार का धार्मिक केंद्र, एक प्रकार के जो धार्मिक केंद्र होते हैं उन्हें हम किस तरह से कंसीडर करते हैं, मठ के रूप में कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। जैसे आप बौद्ध धर्म के मठ आप लोगों ने सुने होंगे, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज, है ना, मोनेस्ट्री इंग्लिश में बोलेंगे, रामकृष्ण मोनेस्ट्री, रामकृष्ण मठ, ठीक है। बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज आप लोगों ने डिस्कस की होगी, जैसे तवांग मठ अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, हेमिस मोनेस्ट्री लद्दाख में है, ठीक है। तो इस तरह से ना हमने कुछ मोनेस्ट्रीज डिस्कस की थी, किसमें, बुद्धिज्म में, बुद्ध धर्म में। बौद्ध धर्म के मंदिरों को या धार्मिक केंद्रों को क्या कहा जाता है, मठ कहा जाता है। Now Ramakrishna मठ, रामकृष्ण मठ क्या था? तो Ramakrishna Math was founded by Ramakrishna Paramahansa. It was founded by Ramakrishna Paramahansa. इसे स्थापित किया था किसने? रामकृष्ण परमहंस ने, ठीक है। परमहंस फाउंडेड रामकृष्ण मठ, ठीक है, with his young monastic disciples, ठीक है। किसकी सहायता से, किसकी हेल्प से? तो इनका एक युवा यानी यंग, एक इनका मोनेस्टिक डेसिपल था, इनका एक संत शिष्य हुआ करते थे जिनका नाम था स्वामी विवेकानंद। तो स्वामी विवेकानंद की हेल्प से इन्होंने रामकृष्ण मठ स्टेब्लिश किया था, ठीक है। और ये कहाँ स्टेब्लिश किया गया था? तो इसे स्टेब्लिश किया था बारानगर केलकाता में इन 1886। बारानगर केलकाता इन 1886, 1886 में बारानगर केलकाता में इसे स्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई आपको। किसने स्टेब्लिश किया? Ramakrishna Paramahansa and his monastic disciple who was known as Swami Vivekananda. ठीक है, ऑब्जेक्ट क्या था इसका, पर्पस क्या था इसका, उद्देश्य क्या था? तो इस रामकृष्ण मठ को एस्टेब्लिश करने के पीछे ऑब्जेक्ट था to fulfil the first objective of Ramakrishna movement. ठीक है, रामकृष्ण मूवमेंट के पहले उद्देश्य को पूरा करना ही इस मठ का क्या था, ऑब्जेक्ट था। ठीक है, तो रामकृष्ण मठ is the centre, ठीक है ना, is the centre of Ramakrishna movement and the target to open या to establish Ramakrishna Math is to fulfill the first objective of Ramakrishna movement. ठीक है, रामकृष्ण मूवमेंट का जो पहला उद्देश्य था, जिसका टारगेट था spread the message of Dhamma, sorry spread the message of Vedanta, उसी के उद्देश्य से रामकृष्ण मूवमेंट मठ को क्या किया गया था, स्टेब्लिश किया गया था इन 1886 1886 में। ठीक है, ओके, तो इतनी चीज आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। Now the next organization is Ramakrishna Mission. Now the next organization is Ramakrishna Mission. अब अगली जो ऑर्गेनाइजेशन होगी वो होगी रामकृष्ण मिशन। ठीक है, तो अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन का नाम बता दे रहा हूँ, इसका नाम है रामकृष्ण मिशन। ठीक है, रामकृष्ण मिशन। तो यहाँ पे जब हम रामकृष्ण मिशन की बात करते हैं तो देखिए तीन चीजें हैं जो आप लोगों को, अब तीन क्या चार चीजें हैं जो एक नाम पर चल रही हैं। सबसे पहले रामकृष्ण परमहंस, दूसरा इन्होंने शुरू किया रामकृष्ण मूवमेंट, इसके ऑब्जेक्ट को पूरा करने के लिए बनाया Ramakrishna Math. Now the fourth name is Ramakrishna Mission. अब शुरू हुआ है रामकृष्ण मिशन। अब रामकृष्ण मिशन किसने शुरू किया है, तो यहाँ पे नाम आएगा it was founded by Swami Vivekananda. इसे शुरू किया था स्वामी विवेकानंद ने। It was founded by Swami Vivekananda, ठीक है ना, आफ्टर रामकृष्ण परमहंस डेथ। तो रामकृष्ण परमहंस की जब डेथ हो जाती है, उनकी मृत्यु होने के बाद, उनकी डेथ होने के बाद रामकृष्ण मिशन शुरू किया गया था बाई स्वामी विवेकानंद। तो स्वामी विवेकानंद ने इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टेब्लिश किया था या स्थापित किया था after the death of Ramakrishna Paramahamsa. ठीक है, बट टारगेट क्या था, to fulfil the second objective. ठीक है, इसका टारगेट है to fulfil the second objective.
To fulfil the second objective of Ramakrishna movement. Ramakrishna movement के दूसरे ऑब्जेक्टिव को क्या करने के लिए, पूरा करने के लिए इसे स्टेब्लिश किया गया था। कब और कहाँ? तो इन 1897, 1897 में इन कैलकाटा। तो कलकत्ता में 1897 में ही इस रामकृष्ण मिशन की शुरुआत की गई थी। और अब अगर आपसे पूछ लिया जाए कि the headquarter of Ramakrishna Math and Ramakrishna Mission, तो ये जो हैं हेडक्वार्टर जो थे वो थे बेलूर में। बेलूर कहाँ पर था? तो ये भी आता है कलकत्ता में, ठीक है। तो एक पॉइंट और मैं आप लोगों को बता दूं कि headquarter of Ramakrishna Mission and Ramakrishna Math, जो इनके हेडक्वार्टर्स थे, जो इनके मुख्यालय थे, वो कहाँ पर थे? तो वो थे वेलूर, कलकत्ता में, ठीक है। तो यहाँ पे तीन या चार चीज़ों के बारे में हमने डिस्कशन किया। यहाँ पर हमने बात की है स्वामी रामकृष्ण परमहंस के बारे में हमने डिस्कस कर चुके हैं, उनके जो प्रीचिंग थे, उनकी जो आइडियाज़ थे, उनके जो उपदेश थे, हिंदू धर्म में क्या सुधार होना चाहिए उसके लिए, या हिंदू धर्म की बुराइयों के लिए उन्होंने क्या कहा है, क्या अपने उपदेश दिए, उनके बारे में डिस्कस किया। फिर अपने उपदेशों को फाइनली पूरा करने के लिए एक मूवमेंट शुरू किया और इस मूवमेंट में इन्होंने अपने दो ऑब्जेक्टिव्स बताए थे, ठीक है। उन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए रामकृष्ण मठ शुरू किया और दूसरा ऑब्जेक्ट को पूरा करने के लिए रामकृष्ण मिशन शुरू किया। इन्हीं के शिष्य, इन्हीं के एक डेसिपल जिनका नाम था स्वामी विवेकानंद, ठीक है। अब हमारा जो टॉपिक बचता है वो बचता है स्वामी विवेकानंद के ऊपर डिस्कशन करना, क्योंकि ऑब्वियसली हमने रामकृष्ण परमहंस के ऊपर डिस्कस कर लिया, हमने रामकृष्ण मठ के ऊपर डिस्कस कर लिया, रामकृष्ण मिशन जो शुरू किया था स्वामी विवेकानंद ने उसके ऊपर डिस्कस कर लिया। अब हमें डिस्कस करना, अब हमें बात करनी है सबसे विद्वान, सबसे मुख्य व्यक्ति की, जिसका नाम क्या है, स्वामी विवेकानंद। और बचपन से ही हम अपने स्कूल्स में, अपने कॉलेजेस में, या हम कहीं पर भी जब हम देखते हैं कोई भी अगर विचार विमर्श होता है या कहीं पर भी कोई इंटेलेक्चुअल डिस्कशन होता है, तो उसमें हम कई बार हमने ये नाम सुना होगा स्वामी विवेकानंद, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद भारत के या इंडिया के काफ़ी विद्वान पुरुषों में से एक माने जाते हैं। इवन हम बोल सकते हैं कि सबसे विद्वान व्यक्ति में से अगर कोई जाना जाता है इंडिया का, तो वो कौन थे? वो स्वामी विवेकानंद के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। इनके अगर हम चाइल्डहुड नेम की बात करें, इनके बचपन के नाम की अगर बात करें, तो वो नरेंद्र दत्त था। इनका बचपन का नाम ही क्या हुआ करता था? नरेंद्र दत्त, ठीक है। और ये भी कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये भी बिलोंग करते थे WB, it means West Bengal से।
पश्चिम बंगाल से ही संबंधित थे आपके स्वामी विवेकानंद। ठीक है, चलिए तो हम डिस्कस करेंगे अब स्वामी विवेकानंद के ऊपर, जिनका जन्म ही हुआ था 1862 में, और काफ़ी कम उम्र में इनकी मृत्यु हो गई थी और 1902 में इनकी क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। चलिए तो आज हम बात करेंगे इंडिया की एक ग्रेट पर्सनालिटी, एक महान व्यक्तित्व की, जिनका नाम है स्वामी विवेकानंद। ठीक है।